हलो यूटूब फैंड वेलकम बैक टू माई यूटूब चनल मैं यूटूब चनल का डाब है पार्त लगडावाला की दुनिया फूल वाच के साथ में मेरे वीडियो देखते रहिए लाइक करते रहिए मेरी चनल को सब्सक्राइब करते रहिए बाजू में जो मैल आइकन है आप अल्बे ट्लिक करोगे तब भी आप सबी लोग को मेरा नया नोटिफिकेशन जरूर मिलेगा फ्रेंड्स आज में बहुत अच्छी में बात करने वाला हूँ आई होब मेरी नई बाते बहुती पसंद आईगी लेकिन मेरी नई बाते ऐसी है जो ठोस बातों के साथ में आज ये वीडियो यूटुब चरह पे अपलोड करने में जा रहा हूँ तो आईए वीडियो की शिरुवात करते हैं फ्रेंड्स आप सभी लोग ने कभी प्ले बत्रब डाटक देखा है चार लेगवेज में अलग-अलग होता है जैसे कि गुजरती हो गया, हिंदी हो गया, मराठी हो गया और इंग्लिश भी हो गया ये चार लेगवेज में अलग अलग-डाटक होता है अभी दूसरी कुछ अलग बातें करते हैं बहुत बड़ा स्टेज होता है स्टेज के उपर सेटिंग को लगा जाता है सेटिंग के उपर प्रोपर्टी लगा जाता है जैसे कि टेलिफॉन हो गया फिर बें आर्टिफिशल फ्लावर हो गए सब अलग- और सेट के पीशे पारी का मॉटल भराया जाता है और जिते भी कलाकार लोग है ठक जाते हैं तो जब पारी पीने को भी अंदर जाते हैं यह तो अलग बात हो गई लेकिन उससे पहले क्या होता है वह भी आपको बचाता हूँ अभी सब हो गया सेटिंग सब रेडी हो गया अभी बात करते हैं लाइटिंग इफेक्ट के बारे में जो लाइटिंग होता है तो लाइटिंग के साथ साथ में अलग-अलग पेपर भी होते हैं कलरिक पेपर और जो गया रेड हो गया ब्लू हो गया यह सब अलग-अलग कलर coloring paper रहते हैं और ये coloring paper lighting डालने के बाद में lighting effect करते हैं और lighting को set करते हैं और ये सब set करने के बाद में जो character रहते हैं तो character के स Also में कौर-kोर से अलग-अलग जो character है उसके उपर expression मतलब हिदी में उसको बोलते है हासिय रस, करुन रस, विबिता रस ये सब अलग-अलग रस के प्रकार है तो ये सब होता भी है और दूसरी में बात करूँ ये सब लाइटिंग हो जाने के बात में music के बारे बात करते हैं अभी music पहले सबसे पहले जो music वाला जो रहता है तो पहले music बजाता है कि जो खुर्शी के पीछे की side music बजता है या नहीं बजता है तो पहले checking करने में आता है, bike system को भी पहले checking करने में आता है के बाएक का आवाज आता है या नहीं आता है ये सब फाइरल हो जाने के बाद में कटन को बंद किया जाता है और कटन को बंद करने के बाद में जितने भी कलाकार लोग है कॉस्चुम के साथ में रेडी हो जाते है और पुजा की जो थाली है वो रेडी की जाती है और फिर बाद में स्टेज के उपर घरपती जी का मुर्ती रखा जाता है और स्टेज के उपर स्वस्तिक की पुजा की जाती है डायल के उपर स्वस्तिक की पुजा की जाती है अगर मती चला जता है और प्राथरा कौन सी होती है साथ विकवं शिवं जी हाँ फ्रेंट्स यह कलाकार लोग स्टेज के पीछे धीर से बोलते हैं और फिर बात में फर्स्ट बेल बचता है फर्स्ट बेल बजने के बात में धीर धीरे प्रिक्षक लोग अंदर आते हैं खुर्शी के उपर बेटते हैं, सेकेंड बेल बजने के बाद में राश्रिय गाला बचता है, ये सब प्रोग्राम खतब हो जाने के बाद में डाटक की शुरुवात होती है थड़ बिल से, और सबसे पहले सुत्र धारक काता है, और सब बात बताता है के ऐसे से डाटक पे होने वाला है, ऐसे से कलाकार वाले लोग है, और फिर बात में कटन खुलता है दीरे दीरे कलाकार लोग अंदर आते हैं और अलग-अलग कॉमेडी प्रस्तुत के साथ में नाटक को भी एंजोई करते हैं प्रिक्षक लोग और एक बात में बोलने वाला हूँ जब नाटक खत्ब हो जाता है तबी जिते भी प्रिक्षक लोग है वो तो चले जाते हैं लेकिन जो कलाकार वाले लोग हैं तो लोग मेकप को कैसे निकालते हैं क्रीब या ओयल से कोकणट ओयल से मेकप को निकाला जाता है जी हाँ फ्रेंड्स आज यह जो मैंने बात बताई है यह थी परदे के पीछे की सच्चाई की कहानी और डाटक के बारे में जो पहली बार ये वीडियो यूटूब चैनल पे जो मैं अप्लोड करने जा रहा हूं आप सभी लोग को कैसा लगा कमेट बॉक्स पे कमेट करते रहें मिलता हूं देक्षियों पे न्यू ब्लोग पे तब तक के लिए थैक्यू एंड टेके टोल अफ्यू लाइक और सब्सक्राइब करते रहें और भी नए नए ब्लोग वीडियो यूटूब चैनल पे अप्लोड होना बाकी है थैक्स फॉर वाचिंग बाई फ्रेंड्स कि दोलूश लाइक्स